नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है live cities. देखिए, डायबिटीज अब डरा रहा है, डायबिटीज का कब्जा अब हर एक घर में हो गया है, यानी कि अब हर एक घर में डायबिटीज पहुंच चुका है और पैर पसार चुका है। लेकिन आपको बता दें कि इसी बीच बड़ी खबर भी आई है, खतरनाक खबर आई है। कई सारी डायबिटीज की अच्छी दवाएं अब मार्केट से गायब हो रही हैं। तो ऐसे में अब आप सोच रहे होंगे कि भला ऐसा क्यों हो रहा है, तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर इसका कारण क्या है और लगे हाथ इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर ऐसी स्थिति में आपको क्या करना होगा। तो आज इस मुद्दे पर सीधी बातचीत करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर आनंद शंकर जी हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद समीर।
जी, सबसे पहले तो डॉक्टर साहब हम आपसे जानना चाहते हैं कि जो मैंने शुरू में कहा कि कई सारी ऐसी दवाएं हैं जो मार्केट से डायबिटीज की गायब हो गई हैं, क्या वाकई में ऐसा है?
देखिए अमीन जी, आपने जो कहा ये कुछ हद तक ठीक है।
हम्म।
डायबिटीज़ की जो पुरानी दवाइयाँ हैं वो तो मार्केट में हैं और मिल रही हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं है।
हम्म, हम्म। ठीक है। हम्म।
कुछ नई दवाइयाँ डायबिटीज़ के लिए आई और जिन्होंने बहुत ही अच्छा प्रभाव डायबिटीज़ पे दिखलाया, खास करके कि वैसे डायबिटीज के मरीज जिनका वजन ज़्यादा था और जिनको कुछ हार्ट की समस्या भविष्य में हो सकती थी, किडनी की समस्या भविष्य में हो सकती थी, वैसे लोगों के लिए कुछ दवाइयाँ, अच्छी दवाइयाँ फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ने डेवलप किया, मार्केट में आई और हम लोगों ने उसको यूज़ किया।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है।
और यूज़ करने के बाद उसका फायदा बहुत ज़बरदस्त दिखा, ज़बरदस्त फायदा दिखा sugar कंट्रोल करने में, insulin के डोज को कम करने में, ब्लड सर blood glucose के फ्लक्चुएशन, मतलब कई बार आप देखते हो कई बढ़ जाता है, कम हो जाता है, फ्लक्चुएशन को कंट्रोल करने में, साथ में वैसे लोगों जिनका वजन ज़्यादा था वजन को कम करने में, कई लोगों का वजन ज़्यादा था तो उनका वजन कम हुआ और जिन लोगों का वजन बढ़ रहा था वैसी दवाइयों से वजन बढ़ना बंद हुआ।
जी। हम्म। जबरदस्त फायदा दिखा। जी। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल, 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 जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
उसमें से कुछ एक दवाइयाँ कुछ समय से अब मार्केट में अवेलेबल नहीं है।
हम्म। मार्केट में अवेलेबल नहीं है, यानी कि मार्केट से गायब हो रही है।
मार्केट में अवेलेबल नहीं है, जिसके कारण बहुत सारे मरीज जो वैसी दवाइयों पे थे उनका sugar कंट्रोल करना हाँ, चैलेंज भी है और उनके वजन को मेंटेन करना भी चैलेंज है, डॉक्टर के लिए भी और मरीज के लिए के लिए भी, क्योंकि अगर वो दवाइयाँ नहीं मिल रही हैं तो दूसरी दवाइयाँ जो हैं जिससे sugar कंट्रोल होगा, शायद वो वजन को बढ़ाए।
जी, जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बड़ा चैलेंज है। हम्म। हम्म। बिल्कुल। मरीजों के लिए भी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। शायद वो वजन को बढ़ाए, जी।
तो तो ऐसे सिचुएशन में फिर मरीजों पे दबाव बढ़ेगा कि अपने वजन को वो कैसे कम रखें।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो अब फार्मा इंडस्ट्री क्यों ऐसा स्टेप लिया,
बिल्कुल, हम आपसे जानना चाहेंगे कि ऐसा क्यों हुआ है, क्यों अचानक से बिहारी नहीं बल्कि भारत के मार्केट से भी गायब हो गई हैं ये दवाइयां। तो हम आपसे जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब कि आखिर इसके पीछे की वजह क्या है?
वजह बताना तो मैं मेरे लिए थोड़ा मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि ये बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं, इंटरनेशनल कंपनी, कोई छोटी भारतवर्ष की कंपनी नहीं है, यूरोप की कंपनी है, अमेरिका की कंपनी है।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
किस कारण से उन्होंने ऐसा किया, इस पे तो विस्तार से कंपनी ही बता पाएंगी।
हम्म।
लेकिन अगर डायबिटीज की दवा, जो कि एक लाइफ सेविंग, डायबिटीज एक लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर है और उससे कई तरह की घातक कॉम्प्लिकेशंस, ब्रेन, आंख, हार्ट, किडनी के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और दवाइयां अचानक किसी मरीज को न मिले तो ऐसे सिचुएशन में मरीज बेचारा हेल्पलेस हो जाएगा
हम्म। जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। ना मिले, बिल्कुल जी। हेल्पलेस हो जाएगा, करे तो क्या करे?
और डॉक्टर भी हेल्पलेस हो जाएगा कि हम उसको अब कैसे हैंडल करें।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और ऐसे सिचुएशन में अगर उनका sugar कंट्रोल से बाहर हो जाता है, वजन कंट्रोल से बाहर हो जाता है, तो इसके लिए इसके लिए जिम्मेदार कौन होगा?
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। तो जिम्मेदार कौन होगा? कौन होगा जिम्मेदार? जी।
सरकार को ये सोचना चाहिए कि ये कंपनियों को बंद करने से पहले क्या वो सरकार को बताईं, क्या वो डॉक्टर को कॉन्फिडेंस में लीं?
हम्म। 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 हम्म, हम्म, हम्म।
क्योंकि जवाबदेह अगर मैं एक मरीज को एक पुर्जा लिख के देता हूं तो उस दवाइयों का जवाबदेही फिर मेरे ऊपर होता है कि भाई आपको ये दवा आपको स्वस्थ रखेगा।
जवाबदेह कौन होगा? जी बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल होता है। हम्म। हम्म, हम्म।
अब मरीज आके मेरे से पूछता है कि आपने पुर्जा दिया लेकिन अब दवा मिल नहीं रही है, मेरे पास कोई जवाब नहीं है उसको देने के लिए।
बिल्कुल। हम्म। जी, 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 जी।
तो ये एक, इसको कहेंगे सैड सिचुएशन क्रिएट हो गया है आ, हम जैसे लोगों के लिए कि क्या हम अब अगला सलाह
हम्म, हम्म, हम्म। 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 अगला स्टेप क्या होगा समझ नहीं आ रहा है।
क्या होगा, समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि अब हम कंपनियों पे विश्वास करें कि नहीं करें।
जी। हम्म। करें कि नहीं करें, लेकिन डॉक्टर साहब हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आखिर कौन-कौन सी वो दवाइयां हैं जो मार्केट से अचानक गायब हो गई?
देखिए, इस पे नाम लेना किसी दवाई का, वो चूंकि अभी जो भी दवाइयाँ मार्केट में थीं और अभी नहीं मिल रही हैं, वो सब ऑफ पेटेंट नहीं हुई हैं, अभी वो पेटेंट लॉ के अंदर में है।
हम्म। हम्म। हम्म, नहीं मिल रही है। ओके जी। हम्म।
तो किसी भी दवाई या किसी भी कंपनी का नाम लेना मेरे लिए उचित नहीं होगा, क्योंकि ये दवाइयाँ अभी भी पेटेंट लॉ के अंदर में हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल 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 जी।
तो मेरा कोई भी स्टेटमेंट मेरे अगेंस्ट भी जा सकता है, आपके अगेंस्ट भी जा सकता है और कंपनी इसको अदरवाइज भी ले सकती है।
हम्म। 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 हम्म, बिल्कुल जी।
तो मेरा किसी कंपनी का नाम लेना, किसी दवाई का नाम लेना उचित नहीं होगा।
हम्म। उचित नहीं होगा, लेकिन हम आपसे ये भी थोड़ा समझना चाहेंगे कि आखिर ऐसी कितनी दवाइयां हैं जो अचानक से गायब हो गई?
जहाँ तक मेरा नॉलेज है और जहाँ तक मेरे मरीजों ने आके बताया है, ऐसे मेरे नज़र में तीन दवाइयाँ हैं, जो तीन दवाइयाँ हैं जो कि sugar की दवाई है, जो sugar के मरीजों को दी जाती है, रेगुलर दी जाती है।
जी। हम्म। तीन दवाइयां हैं जी। हम्म, हम्म, हम्म। वो दवाइयां अब मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो डॉक्टर साहब अब ऐसी स्थिति में क्या कीजिएगा आप लोग?
अब जैसे कि कुछ पुरानी दवाइयाँ हैं, उन दवाइयों को हम लोग देंगे, साथ में insulin, जिन मरीजों को साथ में insulin चल रहा है उनको insulin का डोज बढ़ाना पड़ेगा।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
अगर जो मरीज गोली पे ही केवल सिर्फ थे और sugar कंट्रोल था और अब बंद हो गई दवाइयाँ, तो हो सकता है कि उनको insulin देना पड़े।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी।
वैसे मरीज जो पहले से insulin ले रहे थे और उन दवाइयों पे थे और उन दवाइयों को बंद करने के बाद गोली का डोज बढ़ाने के बाद भी sugar कंट्रोल नहीं है, तो insulin का डोज बढ़ाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
हो सकता है कि कुछ नए तरह के insulin को देना पड़े उनको एक्स्ट्रा, कि sugar का जो फ्लक्चुएशन है उसको आ, कम कर सके।
हम्म। बिल्कुल जी। कम किया जा सके। तो ऐसे में हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आपने ये तो बता दिया है कि आखिर जब वो दवाइयां मार्केट में अवेलेबल नहीं है तो क्या कुछ सब्स्टिट्यूट होने जा रहा है, लेकिन आपने शुरू में ये भी कहा था और हमने भी मरीजों से बातचीत की, मरीजों ने साफ-साफ कहा कि ये वैसी दवाइयां थी जिनसे मेरा डायबिटीज तो कंट्रोल होता था ही, साथ ही साथ फैट लॉस भी होता था। तो क्या ये जो दवाइयां अभी आप बता रहे हैं उनसे भी होगा फैट लॉस?
फैट लॉस तो नहीं होगा उन दवाइयों से, डायबिटीज कंट्रोल नहीं,
सिर्फ डायबिटीज कंट्रोल होगा, फैट लॉस नहीं होगा, तो बड़ा नुकसान होगा।
बहुत बड़ा नुकसान होगा, बहुत बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि डायबिटीज के मरीजों का वजन कम रखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि डायबिटीज के साथ में अगर मोटापा बढ़ता जाएगा तो ब्रेन, आँख, हार्ट, फेफड़ा, किडनी, मांसपेशी, नर्व, पैर, सब पे उसका कुप्रभाव पड़ेगा, हड्डी कुप्रभाव पड़ेगा।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल जी। वेरी इंपॉर्टेंट, बिल्कुल जी। हम्म। असर पड़ेगा। वो प्रभाव पड़ेगा। जी, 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 जी।
तो मोटापा कम करना बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन अनफॉर्चुनेट है कि हमारे हाथ से कुछ दवाइयाँ निकल गई, जो
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हाथ से कुछ दवाइयां निकल गई
निकल गई जो हमारे मरीजों को फ़ायदा पहुंचा रही थी।
जो हमारे मरीजों को फायदा पहुंचा रही थी। डॉक्टर साहब, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अब तो वो दवाइयां हाथ से निकल चुकी हैं, तो जो आपने सब्स्टिट्यूट बताया है, अगर कोई पेशेंट उस सब्स्टिट्यूट को अब लेता है तो क्या कोई साइड इफेक्ट भी होगा, क्योंकि अचानक से स्विच ऑन होगा?
आ, जब भी हम लोग दवा को चेंज करते हैं तो पहले हम लोग उनको इन्वेस्टिगेट करते हैं, जा, जांच करके देखते हैं कि पहली दवाइयों से और अब नई दवाइयों के बीच में जो हम चेंज ओवर करेंगे उससे मरीज को नुकसान तो नहीं होगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो एक तो थोड़ा एक आ, मरीज को जब हम कुछ ज़्यादा जांच कराएंगे तो उसका पैसा भी तो लगेगा, तो अब मरीज मरीज को थोड़ा एक्स्ट्रा बर्डन भी उठाना पड़ेगा।
बिल्कुल, जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल लगेगा। जी। हम्म, हम्म।
अब पहले मरीज उन दवाइयों पर बिल्कुल शांति से बिल चल रहा था, कोई प्रॉब्लम अडेप्ट कर लिया था।
बिल्कुल, बिल्कुल, बॉडी ने भी अडैप्ट कर लिया था। जी।
अब हम फिर से जांच कराएंगे, दवाई चेंज करेंगे, फिर हम मरीज को देने के बाद फिर उनको दोबारा बुलाएंगे देखने के लिए कि कोई साइड इफेक्ट तो नहीं हो रहा है, फिर ये भी देखने के लिए कि उस दवा का प्रभाव है कि नहीं।
हम्म। फिर से नई दवा, फिर से, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। प्रभाव है कि नहीं, जी, वो फायदा कर रही है कि नहीं?
तो अब मरीज नहीं कर रही, तो मरीज को बार-बार आना पड़ेगा शुरुआती अवस्था में, बार-बार जांच कराना पड़ेगा।
हम्म। जी, जी, जी।
तो ये सब अ, अगर वो दवाइयाँ रहती तो शायद हम इससे बच जाते।
वो दवाइयां अगर रहती तो शायद हम इससे बच जाते। लेकिन एक आखिरी सवाल है डॉक्टर साहब कि भारत वो दवाइयों को क्यों नहीं बनाता है?
चूंकि अभी वो दवाइयाँ पेटेंट हैं, अभी वो पेटेंट लॉ से बाहर नहीं हुई हैं, तो आप जैसा जानती हैं कि इंटरनेशनल पेटेंट लॉ है कि उसमें एक टाइम होता है, उस पेटेंट लॉ के ख़त्म होने के बाद ही बाकी कंपनियां भी उन दवाइयों को बना सकती हैं।
जी, जी। नहीं हुई है। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
जब तक वो पेटेंट रहेगा, दूसरी कंपनियां अगर दवाई बनाएंगी तो इंटरनेशनल पेटेंट लॉ के अंदर में मामला सब जुडिस हो जाता है।
जी, जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। तो क्या आप भारत में कभी नहीं मिलेंगी वो दवाई?
ऐसा तो नहीं है, मुझे ऐसा नहीं लगता है, मेरा पर्सनल ओपिनियन ऐसा है कि जब भी उसका पेटेंसी ख़त्म होगा, पेटेंट पेटेंसी नहीं ख़त्म होगा, पेटेंट उसका जब डेट ख़त्म हो जाएगा, जब तक उसका पेटेंट है उसके बाद भारत में बहुत सारी कंपनियां हैं, सक्षम कंपनियां हैं और इंडियन इंटरनेशनल कंपनी है जो भारत में दवा बना करके Europe, Australia, Middle East, America में भेजती हैं।
जी। हम्म। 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 बिल्कुल।
वैसे कंपनियों के पास में इतनी सक्षमता है कि वो है कि वो बनाएंगी और हो सकता है कि अभी से कम दाम में मिले, तब फिर हम लोग उसको यूज करेंगे।
हम्म। इतनी कैपेबिलिटी है। जी। हम्म। हम्म। तब फिर हम लोग उसको यूज करेंगे। तो सुना आपने क्या कुछ बताया है डॉक्टर साहब ने, तो फिर ये पूरी बातचीत आप लोगों को कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।